हेलो एवरीवन, आज हम रेडीमेड स्टाइल के फंदे डालेंगे। कैसे डालते हैं? रेडीमेड स्टाइल मीन्स जैसे हमारे रेडीमेड कपड़ों में होता है ये दोनों तरफ से सलाइयाँ इधर से भी हम बुन लेते हैं और इधर से भी बुन लेते हैं, बीच में हमारे फंदे होते हैं। आज हम उस तरीके के फंदे डालेंगे। वो बहुत सॉफ्ट रहते हैं बच्चों के कैप में, बच्चों के लिए आप किसी भी चीज़ में इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन वो नीचे से किनारी उसकी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहती है, बहुत ज़्यादा आसान रहती है। चलिए देखिए, आज हम इसका वीडियो बनाएंगे। तो हमने ये अपनी ऊन का छोर पकड़ लिया है। आपको जितने भी फंदे डालने हैं उसी हिसाब से एक मीटर डेढ़ मीटर इस प्रकार की ऊन ले लें छोर की साइड से। छोर की साइड से ऊन लेने के बाद यहाँ पर एक लूप बना लें। देखिए मैंने ये पकड़ा और ये घुमाया इस तरीके से, और इसमें से अब मैं इस ऊन को निकाल दूंगी। ये लूप मैंने बना लिया। सिलाई डालेंगे इसमें। अब ये जो छोर वाला ऊन है, जो हमारा किनारा है, उसको हम अपनी उंगली पर लपेट लेंगे। देखिए मैंने अपनी उंगली पे लपेट लिया इसको, और जो ये गुल्ले वाली ऊन है इसको भी हम इसी साइड रख लेंगे इस तरीके से। मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगी जिससे आप एक बार में ही सीख जाएं। देखिए हमने इस प्रकार सिलाई पकड़ी। ये हमारी छोर वाली ऊन है और ये हमारी गुल्ले वाली ऊन है, और हमने इसको इस तरीके से पकड़ लिया। इस फंदे को थोड़ा सा इस प्रकार पकड़ेंगे सिलाई को। अब मैं इस सिलाई को इस ऊन के नीचे से निकाल के लाऊंगी और इस ऊन के ऊपर से ले जाऊंगी और दोनों ऊनों के नीचे से निकाल के इसको इधर ले आऊंगी। ये मेरा पहला फंदा हो गया। अब हम इस ऊन के नीचे से निकालेंगे, इस ऊन के ऊपर से निकालेंगे और दोनों ऊनों के नीचे से निकालते हुए हम इधर ले आएंगे। देखिए अब हम इधर से लेके जाएंगे। देखिए ये बहुत ही सरल फंदे डालने का तरीका है। देखिए इस ऊन के नीचे से ले जाएंगे, बीच में ऊपर करेंगे और इस ऊन को लेंगे इस प्रकार से और वापस अपनी तरफ। देखिए यहाँ से ऊपर को उठाएंगे, सिलाई को लपेटेंगे और वापस दोनों सिलाई को पीछे।
एक फंदा आप इधर से लें और एक फंदा आप इधर से लें, एक फंदा आप इधर से लें और एक फंदा आप इधर से लें और इन फंदों को थोड़ा सा हल्के हाथ से पकड़ लें, खींचने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये ये हमने हमारे फंदे डल गए हैं। देखिए जब हम इनको छीदा करेंगे तो ये इस प्रकार के आएंगे। आप घबराएं नहीं, इसका पैटर्न प्रॉपर है। जब हम इसकी पहली सिलाई करेंगे आपको तब दिखाई देगा कि हाँ हमारे फंदे बिल्कुल सही हैं। अब हम इनको बुनेंगे। देखिए जब हमारे फंदे कंप्लीट हो जाएं कि हमें कितने फंदे चाहिए और हम हम पूरे फंदे कर लें, तो हम लास्ट के फंदे पर यहाँ पर एक नोट बना लेंगे, क्योंकि ये फंदे खुले हुए रहते हैं। यहाँ पर हम एक छोटी सी नोट बना लेंगे ताकि हमारे फंदे खिसके नहीं, ढीले ना हो और उधड़े नहीं। देखिए मैंने ये एक हल्की सी नोट लगा ली है। अब हम इन फंदों को देखेंगे कि सीधा और उल्टा हमें कैसे करना है। अब आप देखेंगी कि इस फंदे का जो रुख है, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, इस फंदे का जो रुख है वो इधर को खुला हुआ है, तो ये हमारा उल्टा फंदा है। हम इसको उल्टा बुनेंगे। देखिए अब आप देखेंगे कि इस फंदे का रुख पीछे की साइड को है, इधर को। आप वैसे भी देख सकती हैं कि ये सीधे जैसी शेप में आ रहा है, तो ये फंदा हमारा सीधा बुना जाएगा। देखिए ये फंदा हमारा उल्टा बुना जाएगा, क्योंकि यहाँ आप यहाँ देख सकती हैं, यहाँ नीचे एक उल्टे फंदे जैसी शेप इसकी आ रही है। धागा पीछे करेंगे। आप इस फंदे को देखिए, ये फंदा अलग से ही पता चल रहा है कि ये फंदा सीधे जैसा है, तो हम इसको सीधा बुनेंगे। आप इसकी पहली सिलाई बहुत अच्छे से उतारें, क्योंकि पहली सिलाई ही इसकी इम्पोर्टेंट होती है। पहली सिलाई से ही डिसाइड होता है कि बॉर्डर उल्टा है या सीधा है। अगर आपने पहली सिलाई गलत कर दी तो आपका ये पैटर्न नहीं आएगा। देखिए ये हमारा सीधा फंदा है, धागा आगे करेंगे और ये हमारा उल्टा फंदा अलग से ही महसूस लग रहा है कि हाँ ये हमारा उल्टा फंदा होगा। आप इनकी पहचान पहली सिलाई में ही कर लें, वरना हमारा पूरा डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा। देखिए ये हमारा सीधा फंदा है, ये अब ऐसे घूम के इधर आ रहा है।
जिस फंदे की दोनों ऊन हमें यहाँ दिख जाए वो हमारा सीधा फंदा हो जाता है। अब देखिए ये फंदा है, इसका एक धागा इधर दिख रहा है और एक धागा इधर है, तो ये मतलब ये हमारा उल्टा फंदा है। मैंने आपको कई सारी पहचान बता दी, सीधा और उल्टा फंदा कैसे पहचाने। आप इसकी एक सिलाई प्रॉपर कर लें, क्योंकि ये बॉर्डर जो है पहली सिलाई पर ही डिपेंड करता है कि ये कैसे जाएगा ऊपर। अगर पहली सिलाई ख़राब हो गई तो आपका पूरा पैटर्न इसका ख़राब हो जाएगा। देखिए। देखिए ये हमारा रेडीमेड स्टाइल का बॉर्डर आ गया, फंदे डालने आ गए। ये हमारे बहुत सुंदर लगते हैं और ये चुभते नहीं हैं, बिल्कुल भी गढ़ते नहीं हैं और बहुत सॉफ्ट रहते हैं, ये किनारी नहीं बनती है इनकी। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में एक कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैंने अभी अभी चैनल शुरू किया है, तो आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। Thank you.